Hey guys, welcome back. तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह किसी भी टेक्स्ट फाइल को रीड किस तरह करेंगे python की मदद से। तो ये हमारे python कोर्स का 193 tutorial है। देखिए, अब आपको पता है कि हमारी कोई भी एक सेव्ड टेक्स्ट फाइल होनी चाहिए पहले। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ टेक्स्ट फाइल किधर है। यहाँ मैं आपको folder ओपन कर लेता हूँ। तो ये 193 टुट वाली मेरी python फाइल है और उसी folder के अंदर एक फाइल है टेक्स्ट फाइल जिसका नाम है tut one ninety three dot T X T text document. ठीक है, अब देखिए इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा open function क्या होता है जिससे हम फाइल को ओपन करेंगे, रीड मेथड को किस तरह यूज करेंगे, seek method क्या होता है, tell method क्या होता है, रीड लाइन किस तरह यूज करते हैं, रीड लाइंस किस तरह यूज करते हैं, क्लोज मेथड क्या होता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। अब जैसे कि मैंने बताया आपको ये चीज़ रीड करनी है, तो रीड करने के लिए आपको पता है रीड किस तरह करेंगे, इस तरह ये रीड करेगा आपका कर्सर, इस तरह रीड करता है। तो रीड करने के लिए सबसे पहली चीज़ क्या होती है, फाइल को ओपन करना। तो फाइल ओपन करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पर open function को हम यूज़ करेंगे। अब क्योंकि आपका जो open function होता है वो एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है, तो उस ऑब्जेक्ट को हम एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेंगे। For example f, f equal to open function. अब इस ओपन के अंदर सबसे पहले आएगा इन्वर्टेड कॉमा, और यहाँ इन्वर्टेड कॉमा के अंदर इस फाइल का नेम आएगा जिसे हम ओपन करना चाहते हैं। तो उस फाइल का नेम है tut one ninety three dot T X T. अब क्योंकि python file और टेक्स्ट फाइल दोनों सेम folder में है, तो मुझे कंप्लीट यूआरएल या कंप्लीट एड्रेस लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ नाम से भी काम चल जाएगा। लिख दिया, ठीक। अब हमें जो भी फंक्शंस परफॉर्म करने हैं वो हम इस टेक्स्ट फाइल में परफॉर्म करते हैं और उसके बाद में इस टेक्स्ट फाइल को क्लोज कर देते हैं। यही तो होता है, मतलब फाइल ओपन करी, कॉपी करना है, पेस्ट करना है, रीड करना है, जो भी कुछ करना है करा, और उसके बाद फाइल को क्लोज कर देते हैं। यही यहाँ python फाइल के अंदर करेंगे। एक सेकंड से बड़ा कर लेता हूँ। अब क्या होगा, एफ डॉट क्लोज, ये रहा। तो ये क्लोज मेथड की मदद से हम क्लोज कर लेंगे। ये एक मैं आपका तरीका होता है। अगर आप देखो मैंने यहाँ टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को क्लोज नहीं करा है, तो आप यहाँ भी क्लोज ना करें तो चल जाएगा, बट जो प्रैक्टिस अच्छी यही होती है, अगर आपका काम हो गया तो आप उसे क्लोज कर दें।
जो भी काम करना है आपको इसके बीच में करना है। ठीक, अब किस तरह करोगे? ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं रीड मेथड के बारे में। तो रीड मेथड की मदद से आप सारा डेटा रीड कर सकते हो python और उसका टेक्स्ट डॉक्यूमेंट का। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट क्या है था आपका tut one ninety three dot T X T, जिसे हमने एफ ऑब्जेक्ट के अंदर ले लिया है। अब सारे मेथड्स आपके एफ की मदद से चल जाएंगे। एफ डॉट रीड अगर हम इस तरह करें तो ये सारा डेटा रीड कर लेगा। इसने रीड कर लिया। अब जो भी कुछ रीड करा है उसे हम करा लेंगे यहाँ पर प्रिंट। प्रिंट रन करें तो यहाँ पर सारा डेटा आपका प्रिंट हो जाएगा। हो गया, आपको चेक करा देता हूँ। फाइल के अंदर यही डेटा है। This is a simple file, sample file. एक सेकंड, कर्सर किधर गया? ये this is a sample file, this file is just a sample file to read. मैंने आ, कुछ भी आपका रैंडमली लिख दिया और ये तीन लाइंस थी, ये प्रिंट हो गई। ठीक है, ठीक, ये तो बात हुई रीड की। अब नेक्स्ट बात आती है आपकी seek की। चलो पहले मैं एक बात बताता हूँ ये रीड किस तरह करता है। रीड किस तरह करेगा, सबसे पहले आपका कर्सर है फॉर एग्जांपल यहाँ पर स्टार्टिंग में, अगर आपका रीड करना चालू करेगा किस तरह रीड करेगा, इस तरह यहाँ से रीड करता हुआ जा रहा है, करता हुआ जा रहा है, करता हुआ जा रहा है, सेकंड लाइन रीड कर रहा है, उसके बाद फिर नेक्स्ट लाइन में आ गया और यहाँ आके बंद हो गया। हो गया, ठीक। अगर हम यहाँ पर फिर से रीड कमांड दें, हम यहाँ क्या करें, फिर से रीड कमांड दें एफ डॉट रीड। एक चीज नोटिस करिए, इस टाइम ये कर्सर हमारा कहाँ पर है, यहाँ पर, क्योंकि वो यहाँ से रीड करता हुआ आया और यहाँ तक पहुंच गया। अब कर्सर यहाँ पर है। अगर हम अब शिफ्ट के साथ आगे वाला बटन दबाएं सेलेक्ट करने के लिए तो सेलेक्ट नहीं करेगा। अगर हम पीछे जाए तो पीछे जा रहा बट आगे नहीं जाएगा, और हमें रीड करने के लिए आगे जाना है। तो इसका सिंपल सा तरीका ये है, सबसे पहले आपको कर्सर की पोजीशन चेंज करनी होगी। इस टाइम पोजीशन लास्ट में है, आपको इसकी पोजीशन वापस वहां करनी होगी जहां से आप रीड करना चाहते हो। अगर आप रीड करो तो अब रीड हो जाएगा। यही कॉन्सेप्ट यहां पर यूज होना है। क्या अगर मैं आपको यहां पर कर्सर की पोजीशन दिखाऊं, कर्सर की पोजीशन हम देखते हैं इस tell मेथड से। अगर मैं यहां दिखाऊं कर्सर की पोजीशन, यहां दिखाता हूं, प्रिंट एफ डॉट tell.
ये रहा। कर्सर की पोजीशन आपकी 65 है। आप यहाँ काउंट करोगे तो 65 कैरेक्टर्स आगे होने की वजह से यहाँ पोजीशन 65 है। ठीक है, इस तरह। वन टू थ्री फोर इस टाइप इस तरह ये 65 कैरेक्टर्स हैं, इसलिए 65 यहाँ पर इसकी वैल्यू आ रही है। ठीक, इतनी बात। अब क्योंकि ये लास्ट में चला गया, अब मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर जब रीड करने से पहले क्या पोजीशन थी। हम यहाँ पर प्रिंट करें एफ डॉट टेल, ये पोजीशन रीड करने से पहले की है कर्सर की, और ये पोजीशन रीड करने के बाद है। दिखाता हूं, देखो रीड करने से पहले पोजीशन थी कर्सर की जीरो, और जैसे ही रीड कर लिया पोजीशन हो गई 65। तो अगर हम प्रिंट कमांड दोबारा डालेंगे तो वो वर्क नहीं करेगी, क्योंकि आगे रीड करने के लिए कुछ भी नहीं है। अगर हमें रीड करना है तो पहले पोजीशन चेंज करनी होगी कर्सर की, और कर्सर की पोजीशन चेंज करने का सिंपल सा तरीका होता है seek, S double E K, seek method. किस तरह यूज होगा, एफ डॉट सीक, ब्रैकेट के अंदर मतलब पैरेंथेसिस के अंदर वो पोजीशन डालनी होगी जहां पर उस कर्सर को पहुंचाना है। लेट्स से जीरो, जीरो के अंदर पहुंचाना है, जीरो पर जो स्टार्टिंग पोजीशन थी। और अगर हम अब रन करें तो यहाँ पर रन करने के बाद में ये देखिए स्टार्टिंग पोजीशन जीरो और रीड करने के बाद 65, बट फिर भी आपका सारी चीजें रीड हो गई हैं दोबारा। अब ऐसा क्यों हुआ दिखाता हूं। ये देखिए यहां पर हमने क्या करा, पोजीशन चेंज कर दी। अब जैसी पोजीशन चेंज करी हम यहां पर फिर से अगर देखें एफ डॉट टेल, मतलब कि अपने कर्सर की पोजीशन चेंज चेक करें। अगर हम पोजीशन चेक करें तो देखिए चेंज करने की वजह से पोजीशन वापस चेंज हो गई है। जीरो थी, जीरो से 65 हुई तो हमने वापस जीरो कर दिया तो सारा दोबारा रीड हो गया। समझ आई इतनी बात? अब इसमें मैंने क्या क्या बताया, सबसे पहले आपको open function बताया, रीड मेथड बता दिया, क्लोज मेथड बता दिया, यहाँ पर मैंने आपको सीक बता दिया, सीक का क्या यूज होता है, और मैंने आपको बता दिया टेल मेथड क्या होता है। ठीक, अब बची read lines and read line method. ठीक है, तो इसे आपको, आप इसे नोट आउट कर लीजिए, मैं इसे रिमूव कर देता हूं ताकि मैं और अच्छे से आपको समझा सकूं। ठीक, यहां पर हमारी फाइल ओपन है और अब हमें यूज करना है रीड लाइन को। तो रीड लाइन को यूज करने के लिए सिंपल प्रिंट लिखेंगे और यहां पर एफ डॉट रीड लाइन लिख देंगे। अब रीड लाइन से क्या होगा, आपका कर्सर जिस भी लाइन में होगा ना, जिस भी लाइन में होगा उस पूरी लाइन को प्रिंट कर देगा। दिखाता हूं, आपका कर्सर सबसे स्टार्टिंग में जीरो पोजीशन पर होगा तो जो सबसे पहली लाइन थी, जिस भी लाइन में वो था, उस लाइन को प्रिंट कर देगा। तो पहली लाइन आपकी प्रिंट हो गई।
आपको मैं दिखाता हूँ एक सेकंड, पोजीशन दोबारा आपको दिखा देता हूँ। प्रिंट एफ डॉट टेल, ये रही पोजीशन, और यहाँ पर प्रिंट एफ डॉट टेल। ये पोजीशन तब है जब उसने लाइन प्रिंट कर दी, पहले जीरो थी और जैसे ही लाइन प्रिंट कर देगा फिर 24 हो जाएगी, ठीक है। और अगर हम यही प्रिंट स्टेटमेंट और रीड लाइन वाली स्टेटमेंट को अगर बार बार रिपीट करें, दिखाता हूं आपको, यही प्रिंट लाइन वाली स्टेटमेंट को आपने तीन बार यूज कर लिया, read line, read line, read line. तो इससे क्या होगा, कर्सर पहले आपका जिस भी लाइन में है उस लाइन को रीड करेगा, कर दिया पूरा रीड। अब उस लाइन को रीड करने के बाद में वो नेक्स्ट लाइन में चला गया, क्योंकि आपने नेक्स्ट लाइन के लिए कमांड दी तो उसने पूरी नेक्स्ट लाइन प्रिंट कर दी। उसके बाद में फिर नेक्स्ट लाइन चला गया, फिर नेक्स्ट लाइन प्रिंट कर दी। अगर आप उसके बाद भी कोई लाइन होती, आप फिर से रीड लाइन लगाती तो वो चल जाती। आपको दिखाऊं तो यहाँ पर तीन लाइन प्रिंट होंगी, तो तीनों लाइन यहाँ पर प्रिंट हो गई, तीनों लाइन। आपको इस स्पेस की बताऊं, ये स्पेस आपका आने का एक कारण है, जब आप रीड लाइन को प्रिंट करते हो तो रीड लाइन मेथड आपका नया लाइन, नई लाइन में ही प्रिंट होता है, नई लाइन में। उसके पास ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि वो नई लाइन में प्रिंट करता है और प्रिंट करने के बाद फिर नई लाइन में चला जाता है। नई लाइन से प्रिंट करेगा, प्रिंट करने के बाद नई लाइन में चला जाएगा कर्सर। तो कर्सर जिस भी लाइन, लाइन में है, जब आप रीड लाइन मेथड लगाओगे तो नेक्स्ट लाइन में आएगा। तो लगातार दो जब आप रीड लाइन मेथड को यूज करोगे तो उसकी वजह से यहाँ पर दो स्पेस, मतलब ये स्पेस खाली आ जा रही है। इसको रिमूव करने का सिंपल सा तरीका, जब आप, आप बता दोगे python को कि जैसे ही लाइन प्रिंट हो जाए, लाइन प्रिंट होने के बाद में आप उसको एंड करो एम्प्टी स्ट्रिंग से, उसमें कोई आप नेक्स्ट लाइन मत देना। मतलब देखिए कोमा, कोमा के बाद जैसे आपने रीड लाइन करा है ना, यहाँ पर आप कोमा दोगे और कोमा लगाने के बाद में एंड करोगे लाइन को एम्प्टी स्ट्रिंग से, और यही चीज आप सारी लाइन के साथ कर दोगे, एंड करोगे एम्प्टी स्ट्रिंग से, यहाँ पर भी एंड करोगे एम्प्टी स्ट्रिंग से। अब रन करें तो रन करने के बाद में यहाँ पर आपकी जो स्पेस आ रहे थे बीच में एक्स्ट्रा, वो सारे खत्म हो जाएंगे। हो गए खत्म, ये देखो ठीक, यहाँ पर हमारी रीड लाइन भी हो गई। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पोजीशन चेंज करके, अगर मैं यहाँ क्या करूं, एफ डॉट सीक कर दूं और सीक करने के बाद में पोजीशन कर दूं इसकी वापस जीरो, तो आप यहाँ देखिए पहली लाइन कर्सर ने प्रिंट कर दी थी और पहली लाइन प्रिंट करने के बाद में कर्सर की पोजीशन भी चेंज हो गई थी और हमने वापस कर्सर की पोजीशन कर दी जीरो, तो जो आपकी फर्स्ट लाइन थी वो दो बार रिपीट हो जाएगी। नहीं तो देख लीजिए, जो आपकी फर्स्ट लाइन है ये दो बार रिपीट हो रही है क्योंकि हमने कर्सर की पोजीशन वापस ऊपर कर दी थी। तो यहाँ टोटल चीजें आपके कर्सर की पोजीशन पर डिपेंड करती है। जो रीडिंग चलती है वो सिंपल उसी फॉर्मेट में चलती है जो मैंने आपको बताया, इस तरह स्टार्टिंग से यूं करके चलेगी और इसके बाद कहीं नहीं जाएगा। अगर आपको इसके आगे भेजना है तो इस कर्सर की पोजीशन को वापस चेंज करना होगा, ये रहा, वापस स्टार्ट हो जाएगी। ठीक, अब बारी आई आपकी रीड लाइंस की। तो रीड लाइंस भी सिंपल ही है, कुछ ज़्यादा उसमें बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। अब जैसे आपका रीड लाइन था उसी तरह रीड लाइंस है, बस वो सारी चीज़ें एक साथ रीड कर देता है और रीड करने के बाद में उसे एक लिस्ट की फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ अगर मैं दिखाऊं तो मेरे पास तीन लाइन है और अगर मैं रीड लाइंस वाले मेथड को यूज़ करूँगा तो हमारे पास एक लिस्ट रिटर्न होगी, जिस लिस्ट के अंदर तीन आइटम्स होंगे क्योंकि एक आइटम एक रो को रिप्रेजेंट करेगा। समझ गए? इतनी सी बात तो बहुत है आपको समझाने के लिए, बाकी अब मैं करके दिखा देता हूँ। यहाँ हम क्या करेंगे, फॉर example हमने लिख दिया लिस्ट वन, क्योंकि मैंने आपको बताया ये एक लिस्ट रिटर्न करेगा। List one equal to F dot read lines, और रीड लाइंस करने के बाद में हमारी लिस्ट वन के अंदर एक लिस्ट आ गई होगी। लिस्ट आ गई। अब इस लिस्ट को यूज करने का सिंपल सा तरीका, फॉर लाइन इन लिस्ट वन। अब आपको ये तरीका तो आता होगा लिस्ट के अंदर से किस तरह डेटा उठाया जाता है, ये मैं बहुत बार बता चुका हूं। तो यहाँ पर इस लाइन के अंदर हर बार एक एक आइटम आता जाएगा और जै-, जैसे कि आपको पता है एक आइटम एक लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। और हम यहाँ क्या करेंगे, सिंपल उस लाइन को प्रिंट कर देंगे। प्रिंट करी तो यहाँ प्रिंट करते ही तीनों लाइन आपकी प्रिंट हो जाएंगी, या फिर जितनी भी लाइन है सारी प्रिंट हो जाएंगी। हो गई। अब यहाँ पर देखिए वही एक्स्ट्रा स्पेसेस यहाँ छूटी हुई है, तो इसको भी खत्म करने का वही सिंपल सा फॉर्मेट है जो मैंने आपको अभी बताया। यहाँ पर हम एंड कर देंगे एम्प्टी स्ट्रिंग से। जैसे ही एंड करके हम रन करेंगे, एक सेकंड ये भी रन हो रहा है, तो रन होने के बाद में यहाँ देखिए ये तीनों आपका बिल्कुल एग्जैक्टली आ रहा है और जो एम्प्टी स्पेस थी न्यू लाइन की वो खत्म हो गई है। ठीक, तो आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आए, आ गई होंगी कि फाइल को, टेक्स्ट फाइल को आप किस तरह रीड करते हो, open function क्या होता है, रीड मेथड क्या होता है, seek method क्या होता है, tell method क्या होता है, रीड लाइन मेथड किस तरह वर्क करता है, रीड लाइंस मेथड किस तरह वर्क करता है, और ये आपका क्लोज मेथड क्या होता है और क्यों ये ज़रूरी होता है। तो आई होप कि आपको ये सारी चीज़ समझ आ गई होंगी।
आई होप गाइज कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ से उसे लाइक कर दो। मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे प्लीज़ से सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। And thanks for watching guys.